एजास और पवित्रा के बीच छड़े जंग आखिरकार दिल की बात आ गई जबान पर कल जहां सिधात और उनकी टीम यानि के एजास खान पवित्र पुन्या निकी ताम वोली बसर टास्क हार गई थी एजास और पवित्रा ने घर में मारी थी एक बार फिर से एंट्री जहां वो बन गए रेज जोन कंटेस्टेंस इतना ही नहीं कल पहला कैप्टेंसी टास्क भी हुआ जहां घर वालों को एक फायर स्टेशन दिया गया और अपनी डॉल्स को उन सभी कंटेस्टेंस को बचाना था वहीं इस टास्क के संचालक रहे एजास खान और पवित्र पुन्या जहां टास्क के दोरान इनके बीच आपसी सहमती नजर होती नहीं आई इजास के मुदाबिक वो कंटेस्टेंट थी रुबिना जो निकली दी घर से अंत में बाहर वहीं पवित्रा के लिए थे अभिनब जिनों ने घर के दरवाजे को एंड में छोड़ा लेकिन इस डिसकॉशन के बीच एजास और पवित्रा ने अपने दिल के अंदर की काड को रग दिया सभी के सामने इजास करते नज़राय पवित्रा से शिकायत कि उन्होंने किया है उन्हें टास के दारा नॉमिने जिसके बाद बड़े ही प्यार से पवित्रा गई थी इजास को समझाने लेकिन इस जगड़े के वक्त ही हो गई इस बात पर बहस 1976 में कि मैं भी emotions है पल पल पढ़ रही है इजास और पवित्रा के बीच दूरिया जहां इजास पवित्रा से कहते है कि मुझे से दूर रही है जहां पवित्रा कहती है कि खुबसरत हुए से लिए पास आ जाते हो दूर। वहीं एक सीन ये भी देखा गया कि इजास एकदम करीब आकर पव पवित्रा उन्हें दूर करती है इजास कहते है कि मुझे हाथ लगाए बिना बात करें तब पवित्रा मनाम डिस्टंस मेंटेन करती है और कहती है कि अगर इससे अंदर आए तो हाथ लगेगा पवित्रा ने ये भी कहा कि माफी मांगने आई थी देरी से अब पवित्रा और शुरुआज शुरू होने से पहले ही खतम होती नजरा आ रही है आपका क्या है कहना पवत्रा और रिजास के इस दोस्ती पर हमें कॉमेंट कर ज़रूर बताए टेलिविजिन के लिए डिस न्यूज और गॉसिप के लिए हमारे चानल को सब्सक्राइब ज़रूर करें